तो आज में आगी हो फिर से एक नए केक के डिजाइन के साथ और आज वाला जो केक हैं हम बहुत अच्छे फ्लीवर का बनाने वाले यानि कि सबका जो फेबरिट होता है रस मलाई फ्लीवर उसका केक हम आज बनाएंगे तो यहां पर हाफ कीजी चाहिए थोड़ा सा में ज्या किक हाउट कर लीजे गा केक को जैसे हम ठंडा करते हैं और ठंडा करके लोड़ करते हैं वैसे हमें करना है साथ में ब्रेड नाइफ के साथ हम कट्व करें अब यहां पर अगर आप चाहो तो कोई Shiva को सहते हैं अगर आपर अगर अच्छी तो अब अर extremesनारा है अगल ब्रेरी और जैसे कि मुझे मैं बात करूं कि कमेंट्स जो आ रहे हैं जो मैंने गुड रिच की क्रीम आप सबको दिखाईए वह तो कभी भी मत यूज करना भूल के भी मत करना अगर आपको क्रीम यूज करनी है तो ट्रॉपिकल ट्रॉपोलाइट कर सकते हो क्रीम बेल डिलाइट यह स गोल्ड है वह वली कभी मत खरीदना आप और दूसरी चीज की प्रिमिक्स कैसा है वह यूज करके आप हमें बताएए तो मैं गुड रिच का प्रिमिक्स जरूर खरीदूंगी और खरीद के मैं कुछ दिनों में आप सबके साथ उसका रिव्यू भी अच्छे से शेयर करूं यूज करूंगी अदवाइस ने करूंगी लेकिन मुझे प्रोडाक्ट देखना है कि क्रीम का अगर इस तरीके से तो मार्केट में इसका प्रिमिक्स है उसका टेस्ट क्या है तो एक बार लॉस होगा एक पैकेट के उपर पर कोई बात नहीं लेकिन उसका जो भी रिव्यू करूंगे तो यहां पर आप सब को पता है रसमलाई फ्लेवर के लिए हमेशा केक को जो सोक करते वह रसमलाई का यह जो मिल्क होता है इसके साथ ही करते जो कस्टड होता है तो अच्छे से ब्रेट के उपर इसके लगाएंगे हम स्पोन की हेल्प से और यहां पर चोटे-चो मैंने कट कर लिये थे मुझे जो रसमलाई थी ना वह राउंड शेप की चोटी-चोटी जो बाल्स टाइप की बनती है वह वली मुझे नहीं मिली मार्केट से एक दम फ्लैट टाइप की थी तो ऐसी मेरे पास मैंने चार खरीदी है कि बहुत जादा बढ़ा नी था और इसी हम लगाएंगे और सच में फ्रेंड्स यह वाली जो क्रीम है इतनी साटिसफाइड करती है इतनी जल्दी विप्ट भी हो जाती है कच्छी शाइनिंग देती है टेस्ट देती है क्योंकि जब गुड्रिच की मैंने यूज की ना क्रीम उसमें उसकी जो ना एक अलग ही लुक थी लुक का हूँ यह शाइनिंग का हूँ बहुत डिफरेंट थी उसका ना वो टेक्चर नहीं था क्रीम का एंड उसका टेस्ट उसकी स्मेल ना बहुत अजीब थी जब हम यह ट्रॉपिकल और ट्रॉपलाइट जो भी यूज कर रहे हो ना जितने भी मेरे वियूवर तो उसकी कोई भी समेल नहीं आती है क्रीम की लेकिन जब मैं यह गुड्रिज की रोज गुल्ड वाली क्रीम यूज की ना इसकी अलग सी तो वह जो स्मेल थी ना मुझे एकदम अच्छी नहीं लगी और वह समेल मुझे तब है जब मैंने क्रीम को विप्ट करने के लिए कं लिए पार भी समयल भी अच्छी नहीं थी तो इसकी आफ़ी टेक्श्टर भी उसका आफ रही है तो यह मैं जाफ नहीं तो नहीं पोईंट्स नहीं दोंगी जीरो पोईंट्स दोंगी उस करीम को मतलब इतनी खराब थी मेरा एक्सपीरियांस बहुत खराब रहा होगा क्यो उस टाइम पर मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं तो बहुत सारी चीजे हैं तो वह चीज को नेक मैंने बड़ा लेसिन अपनी लाइफ में एक ले लिया है अपनी इस पेकिंग जर्णी में तो कभी भी आप वह क्रीम मत खरीदना मैं आज वाली वीडियो में भ बना परभू क्रीम मत लेना तो चलिए यहां पर लें आपे लेयर बाय लेयर जैसे हम करते हैं वैसे हमने सारी लेरिंग की है अच्छे से सोकिंग की है और यह जो सोकिंग है न आप चाहती हो कि अधी शूगर सिरफ नहीं लगाती केक बहुत जाए एक्स्टर स्वीत हो जात और साथ रस्मलाइ की छोटे चोटे हम छेंपाते है तो यह आलग ही होता है छह उते हैं क necesita को सब्सक्तूब योज़ुट में सfeldी ज़रोग कर तो यह दराना विल्क Cassट्ट हैot तो यहां पर नहीं लगाएंगे तो फुर्ट पूरा नहीं आएगा तो इसलिए बाकी केक की जैसे हमाइसिंग करते हैं वैसी कर लिए स्क्रैपर के साथ सारे केक को अच्छे सुर्ड यहां पर मैंने यह ना चोकलेट गनाज बना ली थोड़ी थिक बनाई थी तो यहां पर ज अच्छे सोसे मैंने डबल बॉलर पर मिक्स कर लिया और उसमें थंड़ा होने की बाद मैंने फुट कलर डाल दिया यह तो यह तो यह तो यह तरीके से स्प्रेट करना था मुझे बहुत पतली चोकलेट सॉस नहीं थी थोड़ी थिक बनानी थी बिकॉस इसके उपर हम जब चॉकलेट सॉस को तो इसलिए हमने यह तनी ही स्टिक बनाई तो मैं फिर से रिपीट करूं जो एक बार होता है चॉकलेट का उसमें से भी एक तम हाफ मैंने लिया एक तम चोटा सा तुकड़ा जिसमें मैंने सिफ दो चम्म जितना अन्विब्ड क्रीम जो है वो डाली डब जादा बनानी है तो जादा भी यूज कर सकते हैं लेकिन मुझे थोड़ी सी बनानी थी स्केक की डेकोरेशन के साब से तो मैंने आपको उतनी मेजर्मेंट बताई है इसे हमने अच्छे से लगा लिया और यहां पर जैसी फोटो थी ना यह में रेफरेंस पिक्चर मिली थी क्लाइन के साइट से तो मैं ऐसा ही डिजैन बना रहे हैं यहां पर साइट पर जो हैं हम आलमेंट्स लगा देंगे इसे मैंने चॉप किया था आप क्रशर के साथ बी हाथ के साथ किया था ताकि इसके जो भी छोटे-छोटे टुकडे हैं वह थोड़ी जादे पतले नौ कही पर थोड़े मोटे हूं इस तरीके से में चाहिए तो एक साइट पर में जितने आलमंड से न वह सारे लगा दोंगी और उपर वाली जो सरफेस उस पर बाकी डेकुरेशन हम करेंगी तो अराम से जो है इस डेकुरेशन को करेंगे थोड़ा सा टाइम लगता है एक दम अच्छ कर लेना उसके बाद उसे यूज करना मैं यहां पर स्क्वीज नहीं किया था अच्छे से मिठाई को इसलिए जो था ना यहां पर थोड़ा से जूज यूज तो यहां पर भी चला गया बट कोई बात नहीं उससे कोई दिकतनीवी केक की लूग का अफी ज़्यादा अच्छ लिवरी नहीं है क्या प्राइज़ मैंने लिए जब मैं ओवर और लुक आपको दिखाऊंगे तो उसमें मैं आपको बता दूगी यहां पर कुछ आलमंड्स हम ने वहां पर लगाए वही वाले यहां पर भी आलमंड्स जो है थोड़े सब कर देंगे एकदम अच्छे से और स्प्रिंकल करने के पाथ थोड़ी सी और गर्निशिंग है वह भी हम करेंगे तो यहीं पर केक बहुत जादा अच्छा लग रहा था और क्लाइंट जो यह मेरे हैं यह साउथ इंडियन क्लाइंट है मेरे इन्होंने मुझसे भी तक तीन बार केक लिए हैं तो काफी इंप्र आप चाहो तो ओरिजिनल भी जो रेड पेटल्स होते ना वह भी छोटी-छोटी टुकडे में कट करके लगा सकते जैसे मेरे पास था तो मेरे पास एक और मैंने केक का बनाया हुआ था सेम डेही यह और था तो मेरे पास कुछ पेटल्स जो मैंने निकाले थे रोजे से वह सोचा कि चलो यह कफी अच्छा लग रहा और मेरे पास रिसमलाई केक का ओडर भी है तो इस पर मैं थोड़े से लगा देती हूँ तो थोड़े से ड्राइ वले भी हमने पेटल्स लगा दिये थोड़े से यह और जादा अच्छी आए और साइट पे केक बोट के साइट पे ह अच्छी का हमारा केक था लेकिन थोड़ा से जादा था तो इस केक का पूरा प्राइस था वो मैंने 550 लिया है अप अपनी जगा के साब से जादा कम जैसा है आप ऐसा ले हैं प्राइस चार्ज कर सकते हो बाकि आज वाली केक वीडियो आप सबको पसंद आई होगी पसंद होगी तो लाइक सब्सक्राइब शेर जरूर कीजिएगा ऐसी नई नए वीडियो को देखने के लिए और आपके जो भी डाउट्स होते हैं कमेंट में जरूर पूछा किजिए जितनी कोशिश होगी मैं वीडियो के थूँ या कमेंट के थूँ आप सब के कमेंट्स के रिप थैंस पर वाचिंग